हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम PANKAJ बोथरा है और स्वागत है आपका how to solve YouTube channel पे। आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास है, क्योंकि इस वीडियो पे मैं आपको आज बताऊंगा कि आपने अगर Youtube पे Copyright Strike खाई है तो उसे आप कैसे Remove कर सकते हैं। इसलिए ये वीडियो आप पूरा लास्ट तक का देखिए और आपको अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट में मुझे प्लीज़ बताइए। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये वीडियो जो है आप ध्यान से देखिए बिल्कुल। ओके, तो आप में से कोई ना कोई कभी ना कभी ज़रूर Copyright Strike खाई होगी आप में, आपने। ओके, तो इस Copyright Strike को आप कैसे Remove कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं। मैंने भी एक खाई थी Copyright Strike, आप मेरे मेल पे देख सकते हैं। ओके, यहाँ देखिए copyright taken down notice, take down notice, your video has taken down from YouTube, how to download and install Adobe After Effects CS6 full version free. Okay, ये मेरा वीडियो का टाइटल था, ये आप देख सकते हैं। ओके, तो आप सबसे पहले अपना मेल चेक कीजिए कि किस कंपनी ने आपके ऊपर ये क्लेम किया है। ठीक है, आपका किस कंपनी के साथ ये पंगा हुआ है। ओके, तो जैसे कि मैंने यहाँ पर एडोबी के साथ हुआ है। ओके, इसलिए मैंने एडोबी ने मुझ पर Copyright का Strike लगाया है। ठीक है, क्योंकि ये वीडियो जो है Copyright Strike के अंडर आता है। तो चलिए देखते हैं इसे हम कैसे Remove कर सकते हैं। ये जो ट्रिक है ये 100% श्योर तो नहीं है, बट मैं आपको 80% गारंटी दे सकता हूँ कि इस फार्मूला को यूज़ करके आप अपने वीडियो से Copyright की स्ट्राइक्स हटा सकते हैं। ओके, आपने Youtube पे बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, बहुत सारे फार्मूलाज देखे होंगे, बट ये फार्मूला अब देखिए। ओके, तो चलिए देखते हैं। मान लीजिए ये आपका मेल है, सबसे पहले आपको मेल ओपन करना होता है। ओके, मेल ओपन करने के बाद आप चेक कीजिए कि कौन सा वाला वीडियो पे आपका Copyright का Strike आया है, वो वाला मेल को आप ओपन कीजिए। ठीक है, सिंपली मेरा यहाँ पर आया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं hi Ankit Bothra due to copyright take down notice. Okay, यहाँ देख सकते हैं received we had take down your video from YouTube. Okay, यहाँ पर देखिए वीडियो का टाइटल है हमारा, और ये देखिए वीडियो का यूआरएल है ये वाला। ओके, ये आप देख सकते हैं ये वाला जो होता है ये वाला वीडियो का यूआरएल होता है। तो अगर आप अपने Youtube चैनल को एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, मतलब अगर आपने तीन तीन Copyright की Strike खाई है तो फिर बहुत प्रॉब्लम है। ओके, खैर मैंने यहाँ पर फिलहाल एक ही खाई है। तो अगर आपने खाई है तब तो सिंपली जो ये वाला वीडियो का यूआरएल है उसे कॉपी कीजिए। ठीक है, आपका जो भी वीडियो का यूआरएल है उसे सिंपली आप कॉपी करके कहीं भी पेस्ट करके रखिए, notepad पे पेस्ट कर दीजिए। ओके, तो इसे कॉपी करने के बाद मैं आपको इस पर दो ट्रिक बताऊंगा एक्चुअली। ओके, पहला और सबसे आसान और सबसे कठिन भी आप बोल सकते हैं जो ट्रिक है, आप एडोबी के वेबसाइट पे जाके उसके मेल कलेक्ट करके उससे आप सॉरी बोल सकते हैं उसको। ओके, एंड then उसके बाद वो लोग चेक करेंगे कि आपका वीडियो वापस देना है या नहीं देना है। खैर वैसे आप अगर नहीं सक रहे हैं तो कोई बात नहीं, ये वाला ट्रिक से भी आप काम चला सकते हैं। तो हम कैसे करेंगे ये वाला, जैसे कि मैंने कहा ये वाला आप सिंपली कॉपी कीजिए। कॉपी करने के बाद आपको एक मेल करनी होगी, ठीक है। मेल आप कहाँ से करेंगे, आप सिंपली कंपोज पे जाइए। यहाँ पर आप देख सकते हैं अब जो हमारा टू है, यहाँ पर आपको एक मेल एड्रेस टाइप करनी होगी, copyright at youtube dot com. Okay, copyright at youtube dot com, ठीक है। ये वाला आपने टाइप किया। सब्जेक्ट में आपको डालना होगा submit counter notification, ठीक है। ये वाला आपने डाल दिया। अब आपको यहाँ पर एक मेल लिखनी होगी, तो मेल मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर अब आप देखिए, यहाँ पर जो है आपका अपना पूरा Full Name दीजिए, ठीक है। मैं यहाँ पर ना पूरा नाम देता हूँ, यहाँ आपका जो भी नाम है वो आप दीजिए, अंकित बोथरा। ओके, और यहाँ पर अपना चैनल का ईमेल एड्रेस दीजिए, ठीक है। चैनल का ईमेल एड्रेस देने से पहले आप चेक कर लीजिए कि आपका जो चैनल है वो किससे ओपन है। मतलब आपने अगर एक सिंगल जीमेल से ओपन किया हुआ है तो वो वाला यहाँ पर दीजिए, अदरवाइज़ अगर आपने कोई गूगल प्लस पेज से अपना Youtube का पेज ओपन किया है, Youtube का चैनल ओपन किया है, तो आप उसका यहाँ पर दीजिए। तो मेरा एक सिंपली एक जीमेल से मेरा चैनल ओपन है, ओके, तो मैं यहाँ वो वाला एड्रेस देता हूँ। ओके, यहाँ देखिए ये वाला मेरा जीमेल का एड्रेस है। अब आप नीचे को देखेंगे तो यहाँ देखिए पूरा आपका एड्रेस देना होगा, मतलब आप कहाँ रहते हैं वगैरह वगैरह, ठीक है। तो यहाँ अपना पूरा एड्रेस आप दे दीजिए, मैं यहाँ पर एड्रेस देता हूँ। ओके, देखिए ये वाला मेरा मेरा एड्रेस है, ठीक है। आपको नीचे अपना मोबाइल नंबर देना होगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपना सिंपली मोबाइल नंबर दे दीजिए जो भी है, सिर्फ ये नाइन वन आपका जैसे रहे। अगर आप इंडिया पे रहते हैं तो आपका नाइन वन या अदरवाइज़ आपका जो भी कंट्री है उसका आपको कोड देना होगा यहाँ पर, उसको तो अपना मोबाइल नंबर यहाँ दे दीजिए। ओके, अब आपको यहाँ पर देखिए Video URL, ठीक है। तो यहाँ पर अपना Video URL आपको देना होगा, मतलब अपने अभी वीडियो पे आपने Copyright Strike की खाई है वो वाला दीजिए, ठीक है। देखिए ये वाला यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया, हटा देते हैं। ओके, यहाँ देख सकते हैं ये वाला मेरा वीडियो का यूआरएल है। तो आपका जो भी वीडियो का यूआरएल होगा यहाँ पर आप सिंपली उसे पेस्ट कर दीजिए। इसे थोड़ा नीचे उतारते हैं। अब यहाँ पर आपको अपना फुल नाम देना होगा, पूरा नाम आप दीजिए यहाँ पर, मैं यहाँ देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर अपना पूरा नाम दीजिए और ये सब क्या लिखा है, ये सब जो भी लिखा है आप यहाँ पर सिंपली लिख दीजिए। ओके, मैं इसका आपको पूरा मतलब नहीं समझाता हूँ, बट इसे आप अगर थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे तो ये कुछ लॉ का यहाँ बात कर रहा है, यूएस Copyright की तहत ये सब है, ठीक है। आप इसे कुछ कुछ मामलों पे यूज़ कर भी सकते हैं और नहीं भी यूज़ कर सकते हैं। खैर ये सब आपको यहाँ पर देखिए फेयर यूज़। ओके, तो आप जैसे यहाँ पर सेंड पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ये मेल है सेंड हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इसे फ़िलहाल सेंड नहीं करता हूँ। सेंड कर दिया आपने, ठीक है, बट आप यहाँ पर ज़रूर से सेंड पे क्लिक कर दीजिए। तो ये वाला जब मेल आप सेंड करेंगे तो संगे संग आपको एक उसका रिप्लाई का आ जाएगा मेल, ठीक है, उसे आप ध्यान से पढ़ लीजिए। और उसके दस पंद्रह दिन बाद और एक मेल आएगा, ठीक है। उस मेल पे लिखा हुआ रहेगा कि वो जो Youtube की है कंपनी, वो वाला आपका जो वीडियो है वो वाला एडोबी के पास ट्रांसफ़र कर रहा है, ठीक है। तो एडोबी उस पर देखेगा, तो एडोबी अगर उस पर कोई रिप्लाई नहीं देता है तो वो वाला वीडियो जो है आपको वापस दे दिया जाएगा, ठीक है। और अगर उसने रिप्लाई दे दिया तो फिर आपके खिलाफ एक्शन हो सकती है, ठीक है। एक्शन मतलब क्या, आप जेल नहीं जाओगे, बट एक नॉर्मली एक्शन होगी। ओके, वो सिर्फ इंटरनेट तक ही सीमित रहेगी। तो घबराने का इसमें कोई भी बात नहीं है। आप इस प्रोसेस को ट्राई कीजिए और अगर आपको कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन पे लिख के बताइए, मैं आपको ज़रूर से हेल्प करूँगा। ओके, तो इस वीडियो पे इतना ही। बने रहिए हमारे साथ ऐसी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए। Thanks friends इस वीडियो को देखने के लिए।